हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आप सभी के पसंदीदा यूट्यूब चैनल Rai Educational में। मित्रों, उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा के बाद पचहत्तर जिलों के गुणांक में, वो भी सेफ गुणांक के लिए लगातार वीडियोस आपके लगातार वीडियोस हम अपलोड कर रहे हैं। उसी क्रम में ये पार्ट थर्ड है, यानी कि ये तीसरा वीडियो है और मंडल वाइज हम लोग सारी वीडियोस अपलोड करते जा रहे हैं। तो अभी तक हमने मेरठ मंडल और ये सारी वोटिंग के तहत आप सभी वोट करते हैं, जिसमें सबसे ज़्यादा मैक्सिमम वोट होते हैं। तो ऐसे मैंने कल वोटिंग कराई थी, तो प्रत्येक दिन आपको वीडियोस मिलते जा रहे हैं। आज वाराणसी मंडल, फिर इसके बाद आपको वोटिंग में पार्टिसिपेट करना है मैक्सिमम लोगों को और उसमें वोट करना है, तो आपके कहने के अनुसार वीडियोस आते रहेंगे। तो आज हम लोग वाराणसी मंडल के ऊपर ये वीडियो बना रहे हैं, जिसके तहत वाराणसी, चंदौली, गाज़ीपुर और जौनपुर ये चार ज़िले सम्मिलित हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है उन अभ्यर्थियों के लिए, उन मित्रों के लिए जो आने वाले जो आपके क्रम रहेंगे जब आप जिला वरीयता क्रम में आप हिस्सा लेंगे। और हाँ, जिला वरीयता क्रम के ऊपर भी कई वीडियोज़ आपको मिलेगा जल्द ही, तो बने रहिएगा हमारे साथ। तो अपने ज़िले और आसपास के ज़िले को भी देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपका जो गुणांक है वो किस ज़िले के साथ मैच करता है, ये आपकी मदद करेगा जब आप जिला वरीयता क्रम भरेंगे अपने फॉर्म में। इसमें हम लोग general, OBC, SC, ST, physically freedom fighter, ex serviceman और फिजिकली हैंडीकैप्ड जो भी मित्र हैं, सबके गुणांक एक ही वीडियो में अपलोड कर देंगे ताकि आपको कोई भी परेशानी का सामना ना करना पड़े। तो चलिए, एक एक सीट बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आराम से देखिएगा, वीडियो को शेयर करिएगा। जो भी इन चारों ज़िलों के अलावा दूसरे ज़िले से भी मित्र हों, इस वीडियो को इन चारों ज़िलों तक मित्रों तक पहुंचाइएगा, ताकि जब आपकी बारी आए, आपकी ज़िले की बारी आए, तो वो भी मित्र आप तक वो वीडियो पहुंचा सके। तो आप एक दूसरे का साथ देते रहिएगा, एकजुट रहिएगा और आगे बढ़ते रहिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस सेशन को और ध्यानपूर्वक सारे वीडियोस को, सारे गुणांक को सेफ तरीके से देखने की कोशिश करिएगा। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर आपके वाराणसी मंडल के आ, कितने ज़िले हैं और उन पहली बात सीटें कितने हैं, क्योंकि ये जो मेरा गुणांक है ये बेसिकली पूरा बेस्ड है आपके सीटों के सापेक्ष, जैसा मैं बार बार बोलता आया हूँ। तो वाराणसी मंडल के अंतर्गत चार आपके ज़िले प्रमुख हैं, एक वाराणसी स्वयं, फिर चंदौली, गाज़ीपुर और जौनपुर, ठीक है ना। तो इन यहाँ पर सीटें क्या क्या हैं, तो वाराणसी में टोटल 980 सीटें हैं लगभग, ये सारी अप्रॉक्सीमेटली पूरी गणना है और इसी के आसपास आपको देखने को मिल सकते हैं, इसलिए बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। चंदौली में साढ़े चार सौ सीटें हैं, गाज़ीपुर में तेरह सौ सीटें हैं और जौनपुर में टोटल दो हज़ार सीटें हैं। इस तरीके का गुणांक आप पहली बार लगातार Rai Educational चैनल आप तक पहुंचाने की पूरी कोशिश कर रहा है, ताकि आप जितने भी गुणांक पर हैं उस सेफ गुणांक को आप समझ सकें, ताकि जब आप जिला वरीयता क्रम अपना दें उस फॉर्म में तो आपको पता चले कि कौन सा जिला सबसे ऊपर क्रम में रखना, ताकि पहले नंबर पर ये मेरे गुणांक से मैच करे और मुझे अपने आसपास का जिला, गृह जनपद या जो मेरा फेवरेट जिला है वहाँ पर मेरा चयन अवश्य हो जाए। चलिए स्टार्ट करते हैं और सेफ गुणांक के ऊपर चर्चा प्रारंभ करते हैं।
तो एक एक ज़िले के क्रमवार में पहले सबसे पहले वाराणसी मंडल में वाराणसी ज़िले के ऊपर हम लोग चर्चा करेंगे। तो यहाँ पर आपका जनरल है, यहाँ ओबीसी है, यहाँ पे आपका एससी और पीएच को एक साथ हम लोग लेके चलते हैं, फिर एसटी है, फिर आपका वहाँ पर फ्रीडम फाइटर मित्र हैं, फिर यहाँ पर एक्स सर्विसमैन। फ्रीडम फाइटर और एक्स सर्विसमैन का सेम गुणांक होता है। तो पहली बार आपको इन सारी गुणांकों को इन सारी कैटेगरी वाइज देखने को मिल रहा है। और जैसा मैंने आपको मॉर्निंग वीडियो में ही बता दिया था, कई बहनें प्रश्न पूछ रही थी कि क्या सर आ, महिलाओं का अलग बनेगा और पुरुषों का अलग? बिल्कुल ऐसा नहीं होगा, आपकी कैटेगरी रहेगी जो भी आपको ओवरऑल वो कैटेगरी वाइज बनेगा। महिलाओं के लिए कुल स्पेशल मेरिट या गुणांक नहीं निर्धारित किया जाता है। आ जाते हैं वाराणसी मंडल के पास। तो वाराणसी मंडल की अगर मैं बात करता हूँ तो वाराणसी मंडल में सबसे पहले जनरल की मैं बात करूँगा, है ना। तो वाराणसी मंडल के जो जनरल कैंडिडेट हैं और ये गृह जनपद के लिए जो लोग अप्लाई करेंगे उनके लिए और भी ज़्यादा फायदेमंद होगा। तो वाराणसी में अगर आप हैं वाराणसी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपका सत्तर दशमलव एक दो एक के पास आपका गुणांक है। अगर आप जनरल कैटेगरी के हैं तो आपके लिए सेफ गुणांक हो सकता है। इसके आसपास अगर आपका गुणांक है तो आप अपने आप को सेफ मान सकते हैं। इसके अलावा अगर आप वाराणसी के ओबीसी हैं तो आप अड़सठ दशमलव पाँच आठ एक पर बिल्कुल सेफ हैं, इसके आसपास अगर आपका गुणांक है। इसके अलावा वाराणसी का आप एससी हैं या पीएच हैं तो आपका चौंसठ दशमलव एक एक तीन अगर गुणांक है या इसके आसपास गुणांक है तो आप अपने आप को सेफ मान सकते हैं। इसके अलावा बात कर लेते हैं एसटी की। तो एसटी हैं आप और ऊपर से वाराणसी के हैं तो आप उनसठ दशमलव आठ सात शून्य या इसके आसपास आपका गुणांक बन रहा है तो आप अपने आप को बिल्कुल सेफ मान सकते हैं कि वाराणसी आपको मिल जाएगा प्राथमिक विद्यालय के तौर पर। इसके अलावा अगर आप फ्रीडम फाइटर हैं तो आपका गुणांक अगर चौंसठ दशमलव एक एक तीन या इसके आसपास है या आप एक्स सर्विसमैन हैं, तो फ्रीडम फाइटर और एक्स सर्विसमैन का लगभग सेम रहेगा, इसके आसपास ही गुणांक रहेगा, तो अपने आप को सेफ मान सकते हैं और आपका वाराणसी ज़िले के में आपका चयन हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। इसी क्रम में आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं चंदौली ज़िले की। चंदौली ज़िले में टोटल साढ़े चार सौ सीटें हैं और इन सीटों के सापेक्ष ही मैंने आपका ये क्रमवार डिसाइड किया है। तो वाराणसी ज़िले के अगर आप जनरल कैटेगरी के मित्र हैं तो आपका अगर तिहत्तर गुणांक बन रहा है तो अपने आप को आप सेफ मान सकते हैं, आपका प्राथमिक विद्यालय में आप ये वरीयता क्रम जरूर दे सकते हैं। इसके अलावा अगर आप ओबीसी हैं चंदौली ज़िले के तो आप सत्तर दशमलव नौ आठ एक के आसपास अगर आपका गुणांक बन रहा है तो आप बिल्कुल अपने आप को सेफ मान सकते हैं। वहीं आगे बात करें, अगर मैं ओबीसी हो गया चंदौली का, अब आ जाते हैं एससी मित्रों पर। एससी या पीएच, एससी हैं या आप चंदौली के पीएच कैटेगरी के मित्र हैं तो अगर आपका गुणांक छाछठ दशमलव दो आठ दो के आसपास भी बन रहा है तो आप अपने आप को सेफ बिल्कुल मान सकते हैं। वहीं अगर मैं एसटी मित्र की बात करूं जो चंदौली ज़िले के एसटी बंधु हैं तो उनका अगर इकसठ दशमलव शून्य एक शून्य के आसपास का गुणांक बन रहा है तो बिल्कुल अपने आप को सेफ मान सकते हैं। वहीं अगर मैं बात करूं फ्रीडम फाइटर या एक्स सर्विसमैन की, तो आप अगर छाछठ दशमलव दो आठ दो या इसके आसपास का गुणांक आपका बन रहा है तो बिल्कुल आप अपने आप को एकदम सटीक तरीके से इसी आसपास के गुणांक में अपने आप को बिल्कुल सेफ मान सकते हैं। आगे बात करते हैं अन्य ज़िलों की।
तो अन्य जिलों में अगला जिला है आपका गाजीपुर। यहाँ पे काफ़ी अच्छी सीटें हैं, लगभग तेरह सौ सीटें यहाँ पर हैं और इन्हीं सीटों के सापेक्ष जो जनरल का गुणांक बन रहा है गाजीपुर के वो है अड़सठ दशमलव आठ नौ दो। अगर आप इसको गृह जनपद के तौर पर देखना चाहते हैं तो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है जनरल कैटेगरी गाजीपुर के मित्र, अड़सठ दशमलव आठ नौ दो के आसपास का गुणांक आपके लिए बिल्कुल सेफ है। वहीं अगर मैं बात करूं ओबीसी कैटेगरी गाजीपुर, तो ओबीसी कैटेगरी के लिए पैंसठ दशमलव आठ सात एक के आसपास का गुणांक बिल्कुल सेफ है गृह जनपद के तौर पर। वहीं बात करूं एससी और पीएच की बात करूं तो गाजीपुर के एससी और पीएच इकसठ दशमलव शून्य दो शून्य या इसके आसपास के गुणांक हैं आपके, तो आप बिल्कुल अपने आप को सेफ मान सकते हैं। वहीं बात करूं एसटी मित्रों की जो गाजीपुर के हैं और गृह जनपद के तौर पर अपने गाजीपुर को देख रहे हैं, तो अगर उनका गुणांक छप्पन दशमलव नौ दो शून्य या इसके आसपास गुणांक है तो बिल्कुल आप सेफ मान सकते हैं इसको एज अ गृह जनपद। और वहीं बात करूं मैं गाजीपुर के एस आपके फ्रीडम फाइटर मित्रों या एक्स सर्विसमैन की, तो अगर आपका इकसठ के लगभग आपका गुणांक बन रहा है या इकसठ दशमलव शून्य दो शून्य के आसपास का गुणांक बन रहा है तो बिल्कुल गाजीपुर आप सेफ हैं एज अ गृह जनपद। अब बात कर रहे हैं अगला आपका चौथा जिला है जौनपुर। जौनपुर में टोटल है 2000 सीटें, जो मैक्सिमम लगभग तीन ज़िले ऐसे हैं पूरे यूपी में 75 ज़िलों में जहां पे मैक्सिमम 2000 सीटें गई हैं और उनमें से एक है आपका जौनपुर। और यहाँ पर तो काफ़ी ज़्यादा अच्छी आ, कह सकता हूँ कि यहाँ का अगर जौनपुर के तौर पर अगर आप देख रहे हैं जनरल कैंडिडेट हैं, अगर आपका चौंसठ दशमलव आठ चार दो या चौंसठ के आसपास आपका गुणांक बन रहा है तो आप बिल्कुल सेफ हैं एज अ गृह जनपद आप जौनपुर के लिए। बहुत इंपॉर्टेंट है ये सीटों के सापेक्ष। वहीं अगर जौनपुर के आप ओबीसी मित्र हैं, आपका अगर बासठ या इसके आसपास का गुणांक बन रहा है, बासठ दशमलव एक शून्य शून्य या बासठ के ही राउंड फिगर में आपका गुणांक बन रहा है, तो आप बिल्कुल अपने आप को सेफ मान सकते हैं एज अ जौनपुर गृह जनपद। वहीं अगर मैं बात करूं एससी और पीएच मित्रों की, तो उनका अगर राउंड ऑफ 57.962 या इसके आसपास का गुणांक सत्तावन दशमलव के आसपास का गुणांक बन रहा है तो बिल्कुल जौनपुर आपके लिए बिल्कुल सेफ है। वहीं अगर मैं बात करूं एसटी मित्रों की, तो एसटी जो मित्र हैं इक्यावन के आसपास अगर उनका गुणांक बन रहा है तो वो बिल्कुल सेफ हैं जौनपुर में। वहीं अगर मैं बात करूं फ्रीडम फाइटर और एक्स सर्विसमैन मित्रों की, तो उनका अगर गुणांक सत्तावन दशमलव नौ छः दो या सत्तावन के आसपास भी बन रहा है तो वो बिल्कुल सेफ हैं यहाँ पर एज अ गृह जनपद जौनपुर में आप बिल्कुल अपॉइंट हो सकते हैं। तो ये आसपास का गुणांक रहे आपके और इसको बहुत अच्छे से आप देख लीजिएगा। इसके बाद बातचीत कर लेते हैं कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पर। तो ये मेरी तरफ से आप लोगों के लिए सेफ गुणांक रहा वाराणसी मंडल के इन चार जिलों का। अब आप लोग सुन लीजिए, अगर आप इन चार जिलों के निवासी हैं या भर्ती हैं, उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में आप लोग हैं, तो आप सभी अपने ज़िले का नाम, अपना कैटेगरी और अपने गुणांक जितने भी आपकी मेरिट बन रही है उसको एकदम सटीक तरीके से कमेंट करिएगा, ताकि भविष्य में आने वाले समय में मैं एक एक ज़िले का कोशिश करूंगा कि आप लोगों के लिए थोड़ी मेहनत और बढ़ जाएगी, लेकिन आपके लिए लगातार प्रयासरत हूँ।
Rai Education channel और खुद मैं स्वयं आपके लिए लगातार प्रयासरत हूँ, इसलिए वीडियो को शेयर करिएगा ज़्यादा से ज़्यादा। अगर आप दूसरे ज़िले के भी हैं, अगर आप इंटरेस्टेड हैं इन ज़िलों में, तो आप ज़रूर इसको देख लीजिएगा और शेयर ज़रूर करिएगा उन सभी मित्रों तक, ताकि जब आपके ज़िले की बारी आए तो ये सभी मित्र आप तक वीडियो को ज़रूर शेयर करें। तो वीडियो को थ्रू आउट शेयर करिएगा। चैनल पर नहीं है तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि अब पूरे पचहत्तर जिलों के लगातार आपको क्रमवार सारी चीज़ें मिलती रहेंगी। तो और डिस्क्रिप्शन में जितनी प्लेलिस्ट है, पचहत्तर जिलों में कितनी सीटें हैं, कैसे क्या करना है, पूरी प्लेलिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी, उसको चेकआउट करिए, वीडियो को शेयर करिए। और इंपॉर्टेंट तरीके से जो आपको पुनः बता दूं, अगर आप इन चार जिलों के हैं तो ज़िले का नाम, अपनी कैटेगरी और अपना गुणांक ज़रूर मेंशन करिएगा। होप फॉर the best. और एक बात याद रखिए, ये पूरा अप्रॉक्सीमेट गणना है, अगर आप इसके आसपास भी हैं, जितने लोग सरकार के तय मानक पर पूरी तरीके से खरे उतर रहे हैं उनका होना सुनिश्चित है। ठीक है, विजयी भवा, धन्यवाद, thank you so much.